मुरतबाद के कचैरी परिसर में आज राष्टिय लोक अदालत लगाई गई जिसमें काफी समय से चल रहे वाद विवाद मुकदमा लोन से संबंदित समस्याओं आधी को लेकर साखुशल उसका निस्तारण किया गया आपको बता दे राष्टिय लोक अदालत हर तीन महीने में लगाई जाती है जिसमें लोगों को अपने वाद विवाद मुकदमे और किसी भी पिरकार के लोन से संबंदित समस्याओं आधी का साखुशल निस्तारण किया जाता है लोक अदालत में सभी बैंकों के बैंक अधिकारी, लीड मैनेजर, इंशोरेंस कमपनी के अधिकारी, विदुत विभाग के अधिकारी, नगर निगम के अधिकारी, मुरदबाद, विकास ब्रादिकरण के अधिकारी सहिट, आधी सभी विभाग के अधिकारियों को आमंतरि कर वादी प्रतिवादी के बीद चल रहे वादों में समझाते के प्रियास कराए गए आज लगाए गई राष्टिये लोग अदालत में लगभग दो हजार लोगों की समस्यां का निस्तारण साकुशल किया जा चुका है जानकारी देटे हुए आगड़ी जिला प्रबंतक नोटिस भेजे थे जिसमें 2,000 लोग आए हैं जैसे जैसे कस्टमर आते रहेंगे उनकी समस्यां का निस्तारण होता रहेगा आये रन के लिए शांतनू मनोज की रिपोर्ट आज यहाँ नेशनल क दालत लग रहे है जो हर 3 महा के अंतरगत एंट नेशनल क दालत लगाई जाती है बढ़र अबू तक यहां जतने भी लोजन, NPO हो जई गये हैं जिनको एक साल हो गया है अभी भी नए भी NPO हो आज किसी भी तरीके से लोग भर नहीं पाई पैसा और अकाउंट खराब हो चुके हैं उनका सभी मामलों का निस्तार नहीं हो रहा है यह सुबह से चल रही है और जब तक कस्टमर आते रहेंगे तर तक चलते रहेंगे आज का दिन है पुरा और हमें उ लोग अदालत का फाइदा उठाएं यह लोग अदालत में आप कोई छूट दी जा रही है जड़ा ज़्यादा थाकि आप इस छूट का लाब उठाकर अपने लोन को बंद खरा सेंगे यूज डैस्क आइनन